नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सारे लोग? आशा करती हूँ जो जहाँ पर भी हो अपने अपने कर्तव्यों को सच्चाई के साथ और प्यार के साथ निभाने की जी तोड़ कोशिश किए जा रहे हो और हम हमारे साधना में माँ बाबा के आशीर्वाद से, गुरु की कृपा से और परमेश्वर की इच्छा से सफल रहेंगे। इसी शुभकामना के साथ चलिए शुरू करते हैं आज की कविता। आज की कविता की जो शीर्षक है वो शायद हम आप हम सब की रोज़मर्रा की सच्चाई है, है ना, कहानी नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कविता। आज की कविता की शीर्षक है गल्प नॉय, लेखक श्री Tinkori Patra. गल्प नॉय यानी कहानी नहीं है। ठंड की कोलकाता, बहुत रात हो गई है आज। दिन की हुड़दंग में राजपथ अब थोड़ा बहुत शांत, शांत और थके हुए क्लांत ये जो पथ अभी भी रोशनी से जगमगाए हुए। बीच बीच में ये जो सन्नाटा है तोड़ दे टूट रहा है ट्रक से, ठेले से, मैटाडोर और वैन से। चारों तरफ की जो हरियाली है, जो हरियाली सजाई है फुटपाथ को रंगीन किया है रोशनी और छाया के साथ, बुना है <laughs> एक अजीब सी रहस्यमयता को। वो क्या समझा रही है? क्लांत पैर, क्लांत पैर, पीठ, बोझा को, क्लांत पैर और पीठ बोझ को लेकर जा रहा है। फुटपाथ को तोड़कर, फुटपाथ को लांग कर, फुटपाथ के किनारे ही देखो, अरे अरे बुझने वाला है लेकिन फिर भी जल रहा है। ऐसा ही लिट्टी चोखा की आग। उसी के बगल में बैठा हुआ है कुछ कुत्ते, कुछ शारमेय उत्ताप के खोज में। देखो हिला रहा है पूंछ अपने अपने। दूर से दिख रहा है एक सरीके की दो चक्के की ठेला जो लदा हुआ है सामान से, और उस सामान के ऊपर देखो सोता हुआ इंसान भी है।
और नीचे गिरा पड़ा है कंबल जो रो रही है। इंसान से बिछुड़, इंसान से बिछड़ने के कारण से। दूर से कभी-कभी लगता है उनको सब उनको सब मरुभूमि की जहाज़ की तरह, मरुभूमि की जहाज़ की तरह, ऊँट की तरह जो विश्राम ले रहा है गहरी निस्तब्ध रात में, शहर कोलकाता में, गहरी नींद में, गरम रजाई के नीचे रंगीन सपनों में खोया हुआ शहर कोलकाता। ब्राह्म मुहूर्त में उठ जाते हैं वे, रात के स्वप्न को तोड़कर दिन के साधना में। स्वप्न की तरह रात के, स्वप्न की तरह रात के कोहरे को काट कर दोनों हाथ से, दोनों पैरों से सहस्र बाधाओं को तोड़ते हुए स्वप्न के बीच से अपना सर ऊँचा कर कर आगे बढ़ते हुए, आगे बढ़ते हुए अद्भुत एक छंद में, मरुभूमि के उन जहाज़ों की तरह ही, उन ऊँटों की तरह ही राजपथ को लांघते हुए अपने गंतव्य की तरफ सटीक समय में। वे काम करने वाले इंसान हैं, वे काम करने वाले इंसान हैं, निर्भीक है, सत है, निर्भीक है, सच्चे हैं, इंसान हैं। वे लोग ठेला वाले हैं। ये कहानी नहीं है, ये निर्मम वास्तव है जो आज भी है वर्तमान। तो दोस्तों, आज की कहानी नहीं है ये, तो ये जो एक रेन चेक था ना, ये खुद को, खुद की जो आत्म विश्लेषण करने की एक जो आ, एक जो मौका मिला, इसके लिए मैं बहुत खुश नसीब हूँ कि ये कविता पढ़ते पढ़ते एक एक बार ये समझने की कोशिश मतलब एटलीस्ट मेरे पास ये एक बार चांस तो मिला कि जिन समस्या को हम सोच रहे हैं समस्या है, इस पूरे दुनिया में ऐसे बहुत लोग हैं लोग हैं जिनके लिए वो कुछ समस्याएँ नहीं है, वो सिर्फ विलासिता है, वो सिर्फ यूटोपिया है, यूटोपिया ऑफ प्रॉब्लम्स है शायद। तो दोस्तों, हर किसी का वास्तव, हर किसी का वास्तव अपने अपने प्रेक्षापट में वो सही होता है, लेकिन हमारे लिए जो कहानी नहीं है, हमारी जो जीवन, जो हमारे लिए कहानी है, कहानी नहीं है, जो चरम वास्तव है, वो और किसी के लिए कहानी भी हो सकती है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आशा करती हूँ अच्छे से रहेंगे, इस गर्मी में स्वस्थ रहेंगे। टाटा।